तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे what comes after मतलब हमको यहाँ पर नंबर गिवन है और नंबर के बाद आपको क्या नंबर लिखना है, ये क्या होता है, उसके बाद के लिए बात बोलते हैं तो हम आफ्टर बोलते हैं। जैसे कि ट्वेल्व के बाद यहाँ पर जगह खाली है तो हमें यहाँ पर ट्वेल्व के बाद में जो नंबर आता है वो लिखना है। तो इसको हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे? आफ्टर मतलब what comes after इसके बाद जो नंबर आता है हमको वो लिखना है, ठीक है? एक और बात प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था, अगर आपको जो नंबर गिवन है उसके लेफ्ट हैंड साइड में अगर ब्लैंक खाली है तो वहाँ पर आपको बिफोर लिखना है और इसके राइट साइड में अगर ब्लैंक खाली है तो वहाँ पर आपको आफ्टर लिखना है। समझ में आई बात? चलिए तो अब हम ट्वेल्व दिया है, वन टू ट्वेल्व ट्वेल्व के बाद बताएंगे आफ्टर में क्या आता है, वन थ्री थर्टीन, ट्वेल्व के बाद थर्टीन आता है, वन एट एटीन के बाद वन नाइन नाइनटीन आता है, नाइन के बाद टेन आता है, वन थ्री थर्टीन के बाद वन फोर फोर्टीन आता है, one ten one zero ten के बाद वन वन इलेवन आता है, सेवन के बाद एट आता है, सिक्स के बाद सेवन आता है, ठीक है। चलिए वन फोर फोर्टीन के बाद वन फाइव फिफ्टीन आता है, फाइव के बाद सिक्स, इलेवन के बाद one two twelve, one seven seventeen के बाद one eight eighteen, one nine nineteen के बाद two zero twenty, one five fifteen के बाद वन सिक्स सिक्सटीन और थ्री के बाद फोर, ठीक है। चलिए एक बार और फिर से देखते हैं। ट्वेल्व के बाद थर्टीन, एटीन के बाद नाइनटीन, नाइन के बाद टेन, तो ये जो मैं बार बार बोल रही हूँ उसके बाद बाद, तो बाद को क्या बोलते हैं? आफ्टर। चलिए थर्टीन के after fourteen, ten after ten के आफ्टर इलेवन, ठीक है, सेवन के बाद एट, सिक्स के बाद सेवन, फोर्टीन के बाद फिफ्टीन, फाइव के बाद सिक्स, इलेवन के बाद ट्वेल्व, सेवनटीन के बाद एटीन, नाइनटीन के बाद ट्वेंटी और फिफ्टीन के बाद सिक्सटीन और थ्री के बाद फोर। तो यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैंने पहले भी आपको बिफोर और आफ्टर समझा रखा है। ये मैंने एक और एक्सरसाइज आपको करवाई जिससे कि आप भूलो नहीं, आपकी प्रैक्टिस और अच्छे से हो जाए। चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.